नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Bihar में corona काल के दौरान निजी अस्पतालों पर Bihar सरकार ने नकेल कसनी शुरू कर दी है। Bihar में बढ़ते corona को देखते हुए अब निजी अस्पताल नाजायज फायदा उठा रहे हैं। मरीजों के परिजनों से बेफजूल का पैसा वसूला जा रहा है। ऐसे में मरीजों के परिजनों की शिकायत है कि निजी बड़े अस्पतालों में सात से आठ लाख रुपए का बिल दिया जा रहा है। ऐसे में अब सरकार ने अस्पतालों में corona मरीजों के इलाज के लिए फीस तय कर दिया है। Bihar में corona संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए सरकार ने प्रदेश के विभिन्न जिलों की ग्रेडिंग कर वहां अस्पतालों की फीस निर्धारित कर दी है। राजधानी पटना को Grade A में रखा गया है तो वहीं Darbhanga, Muzaffarpur, Bhagalpur, Gaya, Purnia को Grade B में रखा गया है। वहीं Grade C में शेष अन्य जिलों को रखा गया है। ऐसे में आइए अब जानते हैं Grade A में आने वाले अस्पतालों में लगने वाले शुल्क के बारे में। Grade A में एन ए बी एच से मान्यता प्राप्त अस्पतालों में सामान्य रूप से बीमार, जिसमें कि आइसोलेशन बेड, ऑक्सीजन के साथ सपोर्टिंग केयर की व्यवस्था होगी, यहाँ पे दस हज़ार रुपये फीस लेने की बात कही गई है। वहीं गंभीर रूप से बीमार, जिसमें कि वेंटिलेटर के बगैर आईसीयू में रखने की बात कही गई है, इसमें जो है पंद्रह हज़ार रुपये देने की बात कही गई है। और अति गंभीर रूप से बीमार, जिसमें कि वेंटिलेटर के साथ आईसीयू में भी रखने की बात कही गई है, इसमें जो है अठारह हज़ार रुपये निर्धारित की गई है। वहीं श्रेणी ए के अस्पताल जो कि एन ए बी एच से मान्यता प्राप्त नहीं है, वहां सामान्य रूप से गंभीर व्यक्ति जिसमें कि आइसोलेशन और बेड ऑक्सीजन के साथ सपोर्टिंग केयर है, उसके तहत जो है आठ हज़ार रुपये लेने की बात कही गई है। वहीं गंभीर रूप से बीमार, जिसमें कि वेंटिलेटर के बगैर आईसीयू में जिन्हें रखा जाएगा, उन्हें तेरह हज़ार रुपये लेने की बात कही गई है। वहीं जो व्यक्ति गंभीर रूप से बीमार है और उनको वेंटिलेटर के साथ ही आईसीयू में भी रखा गया है, उन्हें पचास हज़ार रुपये तक की राशि लिए जाने की बात कही गई है। श्रेणी बी के जिले में स्थित श्रेणी ए के निजी अस्पतालों की दरों की क्रमशः अस्सी फीसदी से अधिक के शुल्क जो है निर्धारित किया गया है, जिसमें एन ए बी एच से मान्यता प्राप्त अस्पताल में जो है सामान्य रूप से जो बीमार व्यक्ति हैं, जिन्होंने आइसोलेशन बेड और ऑक्सीजन के साथ सपोर्टिंग केयर जिन्हें दिया गया, उन्हें आठ हज़ार रुपये लिए जाने की बात कही गई है। गंभीर रूप से बीमार वेंटिलेटर के बगैर आईसीयू में देखभाल हेतु बारह हज़ार रुपये की राशि लिए जाने की बात कही गई है। और इसके साथ ही अति गंभीर रूप से बीमार जिन्हें कि वेंटिलेटर के साथ आईसीयू में रखने की बात कही गई, इन्हें जो है चौदह हज़ार चार सौ रुपये की राशि जो है निर्धारित की गई है। वहीं श्रेणी बी के अस्पताल जो कि एन ए बी एच से मान्यता प्राप्त नहीं है, सामान्य रूप से बीमार जो व्यक्ति है उन्हें आइसोलेशन बेड और ऑक्सीजन के सपोर्ट के साथ ही उन्हें छह हज़ार चार सौ रुपये लेने की बात कही गई है। और गंभीर रूप से बीमार वेंटिलेटर के बगैर जिन्हें आईसीयू में रखा गया है, उन्हें दस हज़ार चार सौ रुपये लेने की बात कही गई है। वहीं अति गंभीर रूप से बीमार वेंटिलेटर के साथ आईसीयू में जिन्हें रखा गया है, उन्हें बारह हज़ार रुपये निर्धारित की गई है। वहीं अगर हम श्रेणी सी की बात कर लें तो इसमें आने वाले श्रेणी ए के निजी अस्पतालों की दरों में क्रमशः साठ प्रतिशत अधिकतम शुल्क जो है निर्धारित किया गया, जिसमें कि एन ए बी एस से मान्यता प्राप्त अस्पताल में सामान्य रूप से बीमार जो व्यक्ति है उन्हें आइसोलेशन बेड ऑक्सीजन के साथ सपोर्टिंग केयर में जो है छः हज़ार रुपये देने की बात कही गई है। वहीं गंभीर रूप से बीमार वेंटिलेटर के बगैर आईसीयू में देखभाल हेतु नौ हज़ार रुपये की निर्धारित की गई है। अति गंभीर रूप से बीमार वेंटिलेटर के साथ आईसीयू में देखभाल हेतु दस हज़ार आठ सौ रुपये की राशि जो है निर्धारित की गई है। जो अस्पताल श्रेणी सी के एन ए बी एस से मान्यता प्राप्त नहीं है, वहां सामान्य रूप से बीमार व्यक्तियों के लिए आइसोलेशन बेड ऑक्सीजन के साथ सपोर्टिंग केयर में चार हज़ार आठ सौ रुपये निर्धारित की गई है। वहीं गंभीर रूप से बीमार वेंटिलेशन के बगैर आईसीयू में देखभाल हेतु सात हज़ार आठ सौ रुपये की राशि निर्धारित की गई है। वहीं गंभीर रूप से बीमार वेंटिलेटर के साथ आईसीयू में देखभाल हेतु जो है नौ हज़ार रुपये की राशि निर्धारित की गई है। निजी अस्पतालों में फीस को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने सभी जिलों के जिलाधिकारियों को इस संबंध में पत्र लिखकर निर्देश पर अमल करने का आदेश दिया है। आपको बता दें कि जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग को हाल के दिनों में कई ऐसी शिकायतें मिल रही थी। निजी अस्पताल में तीन से चार लाख रुपए कोविड मरीजों के वसूल किया जा रहा था। इसके बाद से सरकार ने अस्पतालों की फीस निर्धारित करने का फैसला किया है। अब कहा जा रहा है कि स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी आदेश के बाद परिजनों को बहुत ही राहत मिलेगी। तो ये थी कोविड को लेकर Bihar सरकार की तरफ से अस्पतालों के लिए जारी की गई शुल्क। कोविड को लेकर और भी ऐसी जानकारी के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।